आपने नींद में बात करना, नींद में चिल्लाना और नींद में चलने जैसी समस्या के बारे में सुना होगा, लेकिन क्या आपने सुना है नींद में दांत कटकटाना यानी दांत पीसना? नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, कई लोगों को आदत होती है दांत कटकटाने यानी दांत पीसने की। बहुत से लोग ये नींद में करते हैं तो कुछ लोग कहीं भी कभी भी दांत पीसने लगते हैं। हमें लगता है ये एक साधारण सी बात है और हम इसे इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी साधारण बात नहीं है। क्या आप जानते हैं इससे आपके दांत घिस रहे हैं, कमजोर हो रहे हैं और टूट भी सकते हैं। आजकल 10 में से 5 लोग इससे पीड़ित हैं। दांत कटकटाना, जिसे ब्रूसिज्म भी कहा जाता है, कई कारणों से होता है। हम आपको यहाँ बता रहे हैं आखिर क्यों इंसान दांत कटकटाता है। तनाव के कारण। दांत कटकटाने के बहुत सारे कारण होते हैं। पहला, तनाव। एक शोध के दौरान ये बात सामने आई कि 70% मामलों में नींद के दौरान दांत कटकटाना तनाव के कारण होता है। जब व्यक्ति जरूरत से अधिक मानसिक तनाव का शिकार हो जाता है तो नींद में भी ये तनाव उसका पीछा नहीं छोड़ता। अल्जाइमर। कुछ बीमारियों के चलते भी नींद के दौरान दांत कटकटाने जैसी समस्या पैदा हो जाती है, जैसे कि अल्जाइमर या कोई भी मानसिक बीमारी के चलते व्यक्ति दांत कटकटाने जैसी समस्या का शिकार हो जाता है। नींद में दांत पीसने का एक कारण डर भी होता है। कोई ऐसा डर जो नींद में भी आपको भयभीत कर देता है। जागती अवस्था में तो हम डर के मारे अपने दांत पीसते ही हैं, लेकिन नींद में भी ऐसा करना संभव है। डरावना सपना। हो सकता है ऐसा वो व्यक्ति वास्तविक डर के कारण कर रहा हो या फिर कोई ऐसा सपना देख रहा हो जो उसे दांत कटकटाने पर मजबूर कर रहा है। लेकिन ऐसा एक दो बार हो तो चलता है, लेकिन अधिक होने लगे तो आपको अन्य कारणों की ओर ध्यान देना चाहिए। नशे की लत। नींद के दौरान दांत कटकटाने का अगला कारण है व्यक्ति की नशे की लत। नशा कोई सामान्य सा नहीं बल्कि जरूरत से ज्यादा बढ़ जाए तो ऐसा होता है। जो लोग शराब का सेवन करते हैं वो भी सामान्य मात्रा में उनके साथ कभी-कभार ऐसा हो जाता है, लेकिन ड्रग्स जैसा कठोर नशा करने वाले नींद में दांत पीसने का शिकार हो जाते हैं। दांतों में प्रॉब्लम। नींद में दांत पीसने का एक कारण हमारे खुद के दांत भी होते हैं। सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन डॉक्टरों के मुताबिक जब हमारे ऊपरी और निचले जबड़े का अलाइनमेंट अलग-अलग होता है तब व्यक्ति नींद में दांत पीसता है। इसके साथ ही अगर दांत में दर्द हो तब भी व्यक्ति ऐसा करता है। पेट संबंधी रोग। नींद में दांत कटकटाने का सबसे कॉमन कारण होता है पेट में कीड़े होना।
दूसरा कारण है, साथ ही पेट में गैस या एसिडिटी हो तब भी हम नींद में दांत पीसते हैं। चाय और कॉफी का अधिक सेवन, केवल नशा ही नहीं, अत्यधिक चाय और कॉफी का सेवन करने वालों को भी ये समस्या अपना शिकार बना सकती है। इसके अलावा अगर आप बीमार हैं और हैवी डोज लेते हैं दवाओं का, तब भी ये समस्या पैदा हो सकती है। दोस्तों, हमने आपको यहाँ बताया नींद में दांत कटकटाने के कारण, क्योंकि अगर इलाज करना है तो कारण पता होना जरूरी है। किसी भी व्यक्ति के दांत कटकटाने के कारण में ही छिपा है उसका इलाज। ऐसे में डॉक्टर से तुरंत जांच कराएं, चेक करें कहीं आपके जबड़ों का अलाइनमेंट अलग-अलग तो नहीं है। अगर अलाइनमेंट बिल्कुल ठीक है और आप फिर भी नींद में दांत कटकटाते हैं तो हो सकता है आप तनाव से जूझ रहे हैं। ऐसे में तनाव से दूर रहें, अपने दिमाग को शांत रखें, मेडिटेट करें, चाय, कॉफ़ी और शराब का सेवन जितना हो सके उतना कम करें। दोस्तों, आज की वीडियो में हमने बात की ब्रूसिज्म यानी कि दांत कटकटाने की। आखिर क्यों इंसान नींद में दांत कटकटाता है? अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं, चाहे फिर वो किसी हर्ब के बारे में हो या फिर किसी बीमारी के बारे में, तो आप कमेंट कर हमें बता सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।